Welcome to art ka tadka.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर एक fabric painting का डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जिसको मैं लेमन येलो और सेप ग्रीन, ये है वाइट और ये मरून कलर, जिसको मैंने रेड में थोड़ा सा पर्पल कलर को मिक्स करके मैंने मरून कलर तैयार किया था। और ये फ्लावर पॉट के लिए मैं दूसरा कलर इस्तेमाल करूँगी। और ब्रश मैं जो आमतौर पे इस्तेमाल करती हूँ, हमेशा यही यूज़ करती हूँ। ये ज़ीरो नंबर का, बल्कि डबल ज़ीरो नंबर का पेन ब्रश है और एक नंबर वाला पेन ब्रश, ये फ्लैट ब्रश है, जिससे मैं अपने फ्लावर की जो बड़ी पत्तियाँ हैं उसको बनाने में यूज़ करूँगी। हम अपने डिज़ाइन के लीफ को पहले बना लेंगे। इस तरह से डिज़ाइन बनाने में थोड़ी इजी होती है, महसूस होती है, होती क्या है, आप पहले लीफ को बनाएं या फ्लावर को बनाएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको जैसे इजी लगे, बेहतर लगे वैसे आप बनाएं। वैसे तो मैं पहले लीफ ही बनाती हूँ। इसको मैंने सेप ग्रीन और लेमन येलो कलर को मिक्स करके मैंने ऊपर नीचे में हाफ हाफ करके थोड़ा थोड़ा सा मिक्स करके मैंने अपने लीफ को बनाया है। इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। ऊपर हाफ में ग्रीन करें या येलो करें और उसका अपोजिट कलर हाफ में ऊपर में करें, यानी अगर दो ही कलर में बनाना है, नीचे करें या ऊपर करें कहीं भी, और बीच बीच में जो हमें मिक्स करना है तो मिक्स करके हम अपने लीफ को बना लेंगे। तो दोस्तों, ठंडी बहुत बढ़ गई है, आप लोग अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें, तंदुरुस्त रहें और खुश रहें। अपने आप को ठंडी से बचा कर रखें। हमारे लीफ जो हैं वो ड्राई हो चुकी है, तो उसमें पे जो हमारे रेशे होते हैं पत्तियों में बारीक बारीक से पेन ब्रश से हम उसको देंगे।
बस बिल्कुल हल्के हल्के से और बारीक बारीक से। अब हम अपने डिज़ाइन के फ्लावर को बनाएँगे। ये हमारे बीच में एक ही रोज़ है, रोज़ का फ्लावर है जिसको हम बनाएँगे। मैं मरून कलर और वाइट कलर को इसको मिक्स करना है, बस हल्का सा ही मिक्स करना है नीचे से डार्क कलर को देते हुए। देखिए तो फ्रेंड्स, मैंने इसका बेस नहीं दिया है, नीचे में मैंने थोड़ा सा, जैसा कि आप वीडियो में देख रही हैं, नीचे में मैंने थोड़ा सा जगह को छोड़ दिया है वाइट फिल करते हुए, उसमें मैं डार्क कलर से शेडिंग करूँगी। फ्रेंड्स, आप भी सोच रहे होंगे कि मैंने एक बार में तीन तीन चार चार पत्तियों को वाइट कलर से फिल किया है, तो जी हाँ, आपके लिए ये मौसम जो है हमारे fabric painting के करने के लिए, अगर आप fabric painting करना चाहती हैं और ख़ास करके मिक्स वाला अगर करना चाहती हैं तो ये मौसम जो है हमारा बहुत ही बेहतरीन है। इसमें आप जैसे मर्ज़ी और जब तक मर्ज़ी हो आप उसको मिक्स करें। जब तक कहने का मेरा ये मतलब है कि गर्मियों में क्या होता है कि जब हम अपने मिक्स फ्लावर के पेंट को जब हम अपने मिक्स करते हैं दो कलर को, तो बहुत ही जल्दी सूख जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं। तो गर्मियों में बहुत दिक्कत होती है थोड़ी, तेज़ी से हाथ चलाना पड़ता है। अगर जिसको प्रैक्टिस ना हो उसको मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और ये मौसम जो है इसमें आप बहुत ही ईज़िली आसानी से पेंटिंग करें और मिक्स करें। इसमें इस मौसम में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती है। और एक बारिश के दिनों में मिक्स वाले अगर आप पेंटिंग बना रहे बनाना चाह रही हैं तो बारिश के दिनों में और ये ठंडी के मौसम में, मैं तो ज़्यादातर ठंडी के मौसम में ही करती हूँ। इसमें पेंट क्या है कि मेरे हमारे मन मुताबिक मिक्स होते हैं, वो ड्राई नहीं होते हैं जल्दी। और जब तक जब फिनिशिंग ना आ जाए तब तक आप उसको मिक्स कर सकते हैं। तो इस मौसम में पेंटिंग करने का यही आसान तरीका होता है और बहुत ही आसानी से मिक्स होता है। ये हमारे बीच की पंखुड़ी है फ्लावर की, हमारा फ्लावर कंप्लीट है।
तो फ्रेंड्स, आपको यो, ये वीडियो कैसा लगा आ, हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ और प्लीज़ फुल वॉच करें मेरे वीडियो को, समझें, देखें, कोशिश करें और प्रैक्टिस करें तो आसानी से बना लेंगी आप। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स भी करें। और अगर मेरे वीडियो पे नए हैं आप तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का जो घंटी नुमा जो बट, ये बटन होता है उसको प्रेस करें ताकि मेरा जो वीडियो है आने वाला वो आप तक आसानी से पहुंच सके, पहले पहुंच सके और आप उसको आराम से देख सकें। और शेयर करें अपने दोस्तों में, जानने वालों में, रिश्तेदारों में। अगर उन लोगों को भी पेंटिंग सीखने का शौक़ है तो आप शेयर करें और उन्हें भी पेंटिंग सीखने में मदद करें। और आप पेंटिंग सीखना चाहती हैं तो मेरे क्लास जो one two three painting classes का जो स्टेप बाय स्टेप मैं सिखा रही हूँ उसमें आप आसानी से जाकर आप लोग जो बिगनर्स हैं वो स्टेप वन स्टेप टू में करके आप इज़िली आसानी से पेंटिंग सीख सकती हैं। और अगर कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, प्रॉब्लम हो तो बेशक आप मुझे कमेंट्स करके पूछ भी सकती हैं। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि अपने दोस्तों का रिप्लाई दूँ हर कमेंट्स का। तो फ्रेंड्स, इस मौसम में आप मिक्स वाला पेंटिंग करने का कोशिश ज़रूर करें, ट्राई करें, देखें आपको कितनी आसानी महसूस होगी। गर्मियों में जब आप बनाती हैं तो बहुत दिक्कतें होती हैं, पेंट हमारे जल्दी जल्दी सूख जाते हैं। हमने अपने फ्लावर पॉट को डार्क ब्राउन और वाइट कलर को जो शेडिंग देते हुए हमने बनाया है। ऊपर नीचे से हल्का हल्का सा मैंने शेडिंग दिया है ब्राउन कलर का। वाइट कलर से पहले मैंने फील किया है, उसको ब्राउन कलर से मैंने ऊपर से और नीचे से शेडिंग करके और ब्लैक कलर से पेन ब्रश से की हेल्प से मैंने अपना आउटलाइन दिया है। तो देखिए हमारा डिज़ाइन, प्यारा सा डिज़ाइन तैयार है। आप जहाँ चाहे, जहाँ भी चाहें आप इसको बना सकती हैं आसानी से। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं। आपके कमेंट्स पढ़कर हमें खुशी होती है। Thank you for watching friends.